हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ डॉक्टर विनोद कुमार। साथियों, अगर हम बात करें भारत में दूध का जो उत्पादन है वो छः परसेंट के हिसाब से बढ़ रहा है। सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन भारत में होता है। इस साल करीब करीब 220 मिलियन मैट्रिक टन दूध उत्पादन होने की संभावना है। साथियों, dairyfarming में अगर हम बात करें अपने किसान भाइयों को जितना फायदा होना चाहिए उतना नहीं हो पाता है। उसका कारण क्या है? प्रति पशु दूध का उत्पादन बहुत कम है। हमारे यहाँ पे एक पशु दुधारू गाय या भैंस सत्रह सौ सत्रह सतहत्तर, सत्रह सौ सतहत्तर, वन सेवन डबल सेवन, तीन सौ पाँच दिन में दूध का एवरेज है। वर्ल्ड की एवरेज तीन हजार लीटर के आसपास में है। तो भारतीय जो dairyfarming है वो बिखरी हुई है। बहुत सारे लोग दो दो तीन तीन चार चार पशु लेके dairyfarming करते हैं। अगर हमें भारतीय डेयरी फार्मर्स की जो इनकम है उसको बढ़ाना है तो इसके लिए जो डेयरी के पशु हैं उनको समझना होगा। सही टाइम पे सही चीज का होना बहुत जरूरी है। और एक पशु से ज्यादा दूध उत्पादन लेने के लिए आपको उस पशु के जीवन काल में आपने कैसा राशन दिया है, कैसा मैनेजमेंट आपने किया है, उसको आपको देखना है, उसकी ग्रोथ को ट्रैक करना है। एच एफ गाय हम बाहर से लेके आ रहे हैं, लेकिन उतना दूध हमें एच एफ गाय से नहीं मिल रहा है जितना बाहर के देशों में बाहर के लोग ले रहे हैं। क्योंकि हम एच एफ गाय तो लेके आ गए, लेकिन उस बछिया से गाय को कैसे तैयार करना है ये भारत में एक बड़ी समस्या है। भारतीय किसान भाइयों को सही सटीक साइंटिफिक जानकारी नहीं है। तो साथियों, ये मैं वीडियो अपने जो डेयरी फार्मर्स हैं, किसान भाई हैं, उनके लिए बना रहा हूँ कि बछिया से लेके किस उम्र में कितना वजन होना चाहिए, किस वजन पे अपने को पहली बार प्रेग्नेंट कराना, करवाना है, और वजन का दूध के उत्पादन से कितना जुड़ाव है, वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। हम जीरो से लेके एक जो 24 महीने में बछिया दूध का उत्पादन शुरू कर देती है, तो वो 24 महीने तक क्या-क्या चीजें आपको ट्रैक करनी है, उन क्रक्स पॉइंट को हम समझेंगे, जानेंगे। साथियों, calfrearing का मतलब है हम अपने डेयरी फार्म पे एक अच्छी नस्ल की बछिया को अच्छा दूध उत्पादन वाली गाय में तब्दील करें, तैयार करें। तो dairyfarming में अगर हम बात करें, तीन एस्पेक्ट हैं। हर बड़ी गाय से एक साल में एक बच्चा, एक बछिया, बछिया तैयार होके 24 महीने में दूध का उत्पादन शुरू करे, और जितने भी दुधारू पशु हैं वो दूध का उत्पादन अपनी शारीरिक क्षमता के हिसाब से या नस्ल के हिसाब से करें।
अब साथियों, जब हम calfrearing की बात कर रहे हैं तो कोई भी बछिया उसकी देखभाल शुरू हो जाती है जब वो गर्भ में है। भारतीय परिप्रेक्ष्य में पहली बार जिन बच्चियों को, जिन हीफर्स को आपको प्रेग्नेंट करवाना है, उनको आप सेक्स सीमन का यूज करें। सेक्स सीमन के यूज करने से बछड़ों की जो जन्म दर है वो कम हो जाएगी, बछिया की जन्म दर नब्बे परसेंट तक बढ़ेगी। सेक्स सीमन के यूज से जो बच्चे अटकने की समस्या है वो भी कम हो जाती है। गाभिन पशुओं की आप देखभाल करें। गाभिन पशुओं को दो तीन महीने पहले सबसे ताकतवर राशन आप दें, गर्मी के प्रभाव से बचा के रखें, क्योंकि बीमार, अगर गाय बीमार है तो उसके बच्चे में भी बीमारी आने के चांसेस हैं, क्योंकि बछिया उसी गाय का हिस्सा है। तो जो गाय प्रेग्नेंट है उसको आप अच्छा राशन दें, अच्छी टेक केयर करें, ताकि जन्म के टाइम पे जो बछिया है उसका वजन उसकी माँ के वजन का छह से सात परसेंट हो जाए। छह क्विंटल की गाय है तो उसका वजन, जो बछिया है उसका वजन छत्तीस से बयालीस किलो के आसपास रहना चाहिए। तो आपको बछिया की देखभाल शुरू कब हो सकती है? उसके जन्म से पहले। अगर आप गाभिन पशु को जन्म से पहले, गाभिन पशु है उसकी काविंग होनी है, उससे पहले आप अच्छा राशन नहीं देते हैं तो बछिया का बॉडी वेट कम रहेगा। कम बॉडी वेट के पशु आपको दूध का उत्पादन अच्छा नहीं करके देंगे। कम वजन की बछिया में न्यूमोनिया, काफ स्कोर्स, दूसरी इम्यून रिलेटेड जो समस्याएं हैं वो आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। आपके डेयरी फार्म पे काफ की मोर्टिलिटी रेट बढ़ सकती है। तो आपको एक, अगर आप अपने डेयरी फार्म पे बछिया तैयार करना चाहते हैं तो उसका देखभाल आप जन्म से पहले उसकी जो मदर है उसको अच्छे तरीके से देखभाल करके करें। अब साथियों, बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जो अगर जिस गाय के गर्भ में बछिया पल रही है, अगर गाय में समस्या है तो बछिया में भी समस्याएँ आने की चांसेस हैं। किसी भी प्रकार के मेटाबॉलिज्म से संबंधित बीमारी अगर गाभिन गाय में है तो उसका प्रभाव उसकी बछिया पे आपको देखने को मिलेगा। फर्ज कीजिए कोई गाय है, उसका बॉडी वेट कम है, अगर बच्चा अटकने की समस्या आती है तो जो बछिया है उसका हेल्थ कंप्रोमाइज होगा, हो जाएगा, बछिया के मोर्टिलिटी रेट चांसेस हैं जो बढ़ेंगे। छोटी बछिया को जन्म के टाइम पे चोट वगैरह भी लग सकती है। अगर गाभिन गाय कमजोर है, बॉडी कंडीशन स्कोर है, तो जाहिर सी बात है कमजोर गाय कमजोर बच्चे को पैदा करेगी। फिर अगर गाभिन गाय को आपने किसी भी प्रकार का वैक्सीनेशन नहीं करवाया है तो बच्चिया के अंदर भी जो पैसिव इम्यूनिटी उसकी मदर से आनी चाहिए थी वो प्रॉपर तरीके से नहीं आएगी और उसमें बीमारी के चांसेस बढ़ेंगे। भारत एक गर्म प्रदेश है, गर्मी के टाइम पे पर्टिकुलरली आप देखेंगे मई, जून, जुलाई, अगस्त, इन महीनों में पशुओं का जो ब्यांत है वो शुरू नहीं होता है। अगस्त सितंबर में ब्यांत शुरू होता है। तो गर्मी के मौसम में पशु गाभिन रहते हैं। तो गर्मी के मौसम में आपको जो गाभिन पशु हैं उनका अच्छे तरीके से देखभाल करनी है, पानी की व्यवस्था, पंखे की व्यवस्था और अच्छा राशन उनको देना है, ताकि सितंबर के बाद में जब ब्यांत शुरू हो तो जो बच्चियाँ हैं वो हेल्दी रहे।
साथियों, जन्म के टाइम पे जो बछिया है उसका देखभाल हमें क्या करनी है, जन्म के टाइम पे बछिया सही तरीके से बाहर आ जाए। किसी भी प्रकार का अगर आपको लगता है उसमें दिक्कत है काविंग में, तो आप जो veterinarian हैं, डॉक्टर्स हैं, उनको आप बुला के उनकी राय लें। जन्म के तुरंत बाद आपको ये देखना है, ये निश्चित करना है कि जो बछिया है वो सही तरीके से सांस ले। जन्म के पहला जो घंटा है वो बहुत जरूरी है। 60 से 90 मिनट के आसपास में जो बछिया है वो अपने आप खड़ी हो जाती है। अगर 90 मिनट से ज्यादा का टाइम ले रही है तो आप डॉक्टर को बुलाएँ। जन्म के तुरंत बाद जो नेवल कोड है उसको बीटाडीन से डिसइंफेक्ट जरूर करें। क्लिपर से आप उसको लॉक जरूर करें ताकि बैक्टीरिया एनवायरनमेंट से नेवल कोड के माध्यम से छोटी बछिया के अंदर न जाएं। अगर इन्फेक्शन चला गया तो हर्निया की शिकायतें आपको ज़्यादा मिलेंगी, हर्निया की शिकायत ज़्यादा मिलेंगी तो फिर आपको सर्जरी करवानी पड़ेगी और बछिया की जो हेल्थ है वो कंप्रोमाइज हो सकती है। उसके बाद में जो कोई भी बछिया है उसका सबसे पहली खुराक होनी चाहिए कोलेस्ट्रम। गाय जिसने अभी बच्चे को जन्म दिया है उस गाय के पहले दूध को हम कोलेस्ट्रम बोलते हैं। कोलेस्ट्रम छोटे पशु के लिए, बछिया के लिए संजीवनी का काम करता है, क्योंकि वो पैसिव इम्यूनिटी बछिया को देगा, पैसिव इम्यूनिटी देगा इम्यूनोग्लोबुलिन्स के माध्यम से। कोलेस्ट्रम में जितनी इम्यूनोग्लोबुलिन्स अच्छी हैं उतना ही पैसिव इम्यूनिटी बछिया के अंदर ज्यादा रहेगी। इसके साथ साथ में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हैं, एंटीमाइक्रोबियल फैक्टर्स हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स हैं, ग्रोथ फैक्टर्स हैं जो बछिया के ग्रोथ को प्रमोट करते हैं। तो कोलेस्ट्रम बछिया के लिए बहुत जरूरी है। अगर आप किसी काफ को उसकी मदर के साथ में छोड़ देते हैं अपने आप दूध पीने के लिए तो कोलेस्ट्रम वो पर्याप्त नहीं पी पाएगा। अगर कोलेस्ट्रम आप छोटी बच्चिया को प्रॉपर नहीं दे पाते हैं तो उसके मृत्यु दर के जो चांस है वो चौहत्तर गुना बढ़ जाएंगे उस पशु के कंपैरिजन में जिसमें जिसने कोलेस्ट्रम की फीड लिया है। तो कोलेस्ट्रम बहुत जरूरी है। कोलेस्ट्रम की क्वालिटी ब्रिक्स मीटर से आप निर्धारित कर सकते हैं। 22% से ज्यादा की रीडिंग आनी चाहिए। अच्छी क्वालिटी का कोलेस्ट्रम वो है जिसमें इम्यूनोग्लोबुलिन्स 60 मिलीग्राम पर एमएल ऑफ कोलेस्ट्रम है। अब साथियों, कोलेस्ट्रम जो नॉर्मल दूध है उससे बहुत अलग है। सबसे जरूरी चीज क्या है, कोलेस्ट्रम में इम्यूनोग्लोबुलिन्स है। उसके बाद में कोलेस्ट्रम में प्रोटीन, जिसको हम एसएनएफ और फैट, टोटल सॉलिड्स जिसको हम बोलते हैं, दूध में टोटल सॉलिड्स और पानी रहता है। टोटल सॉलिड्स की मात्रा दूध के कंपैरिजन में दो गुना रहती है। प्रोटीन नॉर्मल दूध से करीब करीब चार गुना ज्यादा है। एंटीबॉडीज हैं ही इसके अंदर, और दूसरे मिनरल्स और विटामिन भी हैं। तो कोलेस्ट्रम स्ट्रक्चरली दूध से बहुत रिच है, बहुत अलग है। आप देखेंगे पीले गाढ़े रंग का अगर कोलेस्ट्रम है तो उसकी क्वालिटी आपको ज़्यादा अच्छी मिलेगी। साथियों, कोलेस्ट्रम जो कोई भी गाय है कोलेस्ट्रम कैसा बनाएगी, ये कुछ फैक्टर्स पे आप डिपेंड रहता है। प्रेग्नेंट एनिमल को दो महीने का ड्राई पीरियड आप ज़रूर दें। अगर ड्राई पीरियड की लेंथ छोटी है, कम आपने ड्राई पीरियड दिया है, पाँच हफ़्ते से कम का ड्राई पीरियड है, कोलेस्ट्रम की अच्छी क्वालिटी नहीं मिलेगी, बच्चिया का हेल्थ है वो कंप्रोमाइज हो सकती है। फिर काविंग के ब्यांत के तुरंत बाद जो बड़ी गाय है उसको आप एक घंटे के अंदर अंदर उसका दूध निकाल लें। दूध निकाल के जितना काफ को देना है उतना दें, बाकी को आप फ्रीजर में रख सकते हैं। कोलेस्ट्रम को कभी भी आपको गर्म नहीं करना है। फिर जिन गायों का ज़्यादा कोलेस्ट्रम होता है उनकी क्वालिटी भी अच्छी नहीं रहती है। कोलेस्ट्रम की क्वालिटी इस बात पे भी निर्भर करती है कि आपने प्रेग्नेंट गाय को वैक्सीनेशन करवाया है कि नहीं। तीन से छह हफ़्ते पहले आप वैक्सीनेशन करवा लेंगे उन बीमारियों का जो आपके डेयरी फार्म में है या आपके गाँव के आसपास में है, तो वो एंटीबॉडीज कोलेस्ट्रम में आएगी और छोटे पशु को बीमारियों से लड़ने की ताकत मिलेगी। उसके बाद में ब्रीड का भी एक फैक्टर है जिससे कोलेस्ट्रम की जो क्वालिटी है वो निर्भर करती है। उसके बाद में बीमारी है मेस्टाइटिस। किसी भी गाय को उसके ड्राई पीरियड में अगर मेस्टाइटिस हो गई तो उसका अच्छी क्वालिटी का कोलेस्ट्रम आपको नहीं मिलेगा और बच्चिया की जो हेल्थ है वो कंप्रोमाइज हो सकती है। कोई गाय सही तारीख से पहले उसकी अगर ब्यांत शुरू हो जाता है तो उसमें भी कोलेस्ट्रम है जो नहीं बनता है। लास्ट के पंद्रह से बीस दिन में कोलेस्ट्रम अच्छी मात्रा में बनता है, तो अगर वहाँ पे किसी भी प्रकार का डिस्टर्बेंस है तो कोलेस्ट्रम की क्वालिटी अच्छी नहीं मिलेगी। अब साथियों, कोलेस्ट्रम आपको छोटे पशु के लिए संजीवनी का काम करेगा, नया जीवन देने का काम करेगा। वो पहले एक घंटे के अंदर अंदर आपको कोलेस्ट्रम देना चाहिए। गाय का पहला दूध जन्म के एक घंटे के अंदर अंदर आप देंगे तो सबसे ज्यादा फायदा रहेगा। छह घंटे के बाद में जो कोलेस्ट्रम के इम्यूनोग्लोबुलिन्स हैं वो इंटेस्टाइन से उनका एब्जॉर्प्शन कम हो जाएगा। 24 घंटे में जो इम्यूनोग्लोबुलिन का एब्जॉर्प्शन है छोटी बच्चिया के आंत में वो बिल्कुल बंद हो जाता है। तो जितना जल्दी देंगे उतना फायदा है। अब साथियों, कोलेस्ट्रम कितना देना है उसके लिए आप एक सिंपल फार्मूला याद रखें। पहला दूध दो घंटे के अंदर अंदर छोटे बच्चिया को तीन लीटर देना है। पहला दूध दो घंटे के अंदर अंदर कम से कम तीन लीटर आपको देना ही देना है। अब साथियों, दूध के पैटर्न की हम बात कर लेते हैं। पहला दूध हो गया कोलेस्ट्रम, दूसरी, तीसरी, चौथी मिल्किंग को हम बोलते हैं ट्रांजिशन milk, वो भी आपको देना है काफ को वजन के 10 से 15 परसेंट के हिसाब से। दूध की फीडिंग अगर हम बात करें काफ के लिए, जब तक काफ का rumen डेवलप नहीं हो जाए तब तक काफ के शरीर में न्यूट्रिएंट्स की मात्रा सही रहे, इसके लिए दूध आपको देना जरूरी है। 10 परसेंट कम से कम आपको काफ को दूध देना चाहिए।
अगर आप पंद्रह परसेंट देते हैं, बॉडी वेट का दस परसेंट देते हैं, चालीस किलो का काफ दस परसेंट चार किलो। अगर आप चालीस किलो काफ को दस परसेंट की बजाय पंद्रह परसेंट देते हैं, मतलब छह किलो, तो जिन गायों को, जिन बच्चियों को आपने दूध पंद्रह परसेंट के हिसाब से दिया है, उनका बॉडी वेट ज्यादा बढ़ेगा। और बॉडी वेट उनका अगर ज्यादा बढ़ेगा तो आप एक अच्छी बच्चिया को अपने डेयरी फार्म पे तैयार कर पाएँगे। तो कम से कम दूध कितना देना है, दस परसेंट। अगर आप पंद्रह परसेंट देते हैं तो आपको ही फायदा है, आपके डेयरी फार्म पे अच्छी बच्चियाँ तैयार रहेंगी। अब हम बात कर लेते हैं कि दूध आपको कब तक देना है। साथियों, दूध आपको देना है जब तक छोटी बच्चियाँ काफ स्टार्टर एक किलो खाने लग जाए तब तक। आठ से नौ हफ्ते की उम्र में एक किलो काफ स्टार्टर जब छोटी बच्चियाँ खाने लग जाए तब आप उसका दूध बंद कर सकते हैं। नॉर्मल दूध की रिक्वायरमेंट कितनी है, 160 लीटर के आसपास। अगर आप 60-70 लीटर दूध और एडिशनल देते हैं तो उसका वजन ज्यादा बढ़ेगा। जिस काफ का वजन अच्छा बढ़ेगा वो आपके डेयरी फार्म के लिए बहुत अच्छा है। साथियों, दूध और पानी, अब हम बात कर लेते हैं पानी की। पानी आपको पहले दिन से 24 घंटे साफ पीने का पानी छोटे काफ में रहना चाहिए। 24 घंटे आपको देना है, पहले दिन से देना है। पानी क्यों जरूरी है? दूध इसोफेजियल ग्रूव के माध्यम से एबोमेजम में जाएगा, पानी नेगेटिव प्रेशर से छोटा पशु पीता है तो rumen में जाएगा। जन्म के टाइम पे rumen का डेवलपमेंट नहीं रहता है, एबोमेजम सबसे बड़ा पार्ट रहता है। अगर आप किसी छोटी बच्चिया को पानी नहीं देते हैं तो rumen में किसी भी प्रकार का कोई एक्शन, कोई गतिविधि, कोई चेंजेस नहीं हो रहा है, तो ऐसे काफ काफ स्टार्टर फीड नहीं खाएँगे। पानी अगर आप नहीं दे रहे तो उनके अंदर बैक्टीरिया प्रोटोजोआ की ग्रोथ नहीं होगी, rumen का डेवलपमेंट शुरू नहीं होगा। तो साथियों, दूध और पानी दोनों अलग-अलग जगह पे जाते हैं। दूध कहाँ जाएगा? एबोमेजम में, क्योंकि इसोफेजियल ग्रूव के माध्यम से, और पानी कहाँ जाएगा? rumen में। तो पानी आपको पहले दिन से साफ पीने का पानी 24 घंटे छोटी बच्चिया के सामने रहना चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं rumen डेवलपमेंट की। साथियों, दूध आप तब बंद कर पाएँगे जब rumen का डेवलपमेंट हो गया है। छोटी बच्चिया का वजन तब अच्छा बढ़ेगा जब वो हरा चारा काफ स्टार्टर खाने लग जाए। उसको दूध के अलावा न्यूट्रिएंट्स को वो डाइजेशन करने की कैपेसिटी जब rumen में आएगी तभी वो अल्टरनेट फीड्स रिसोर्सेज को यूटिलाइज कर पाएगी, यूज कर पाएगी। अब rumen डेवलपमेंट के लिए जो rumen डेवलपमेंट है उसका मतलब क्या है? rumen डेवलपमेंट का मतलब पहला उसका वजन जो rumen का है, साइज है, वो बढ़े। साइज बढ़ने के बाद में उसमें मस्कुलर एक्टिविटी आई, मस्कुलर एक्टिविटी के बाद में उसमें डाइजेशन की प्रोसेस स्टार्ट हो। डाइजेशन की प्रोसेस स्टार्ट होने के बाद में जो न्यूट्रिएंट्स डाइजेशन के द्वारा जो बाई प्रोडक्ट निकल रहे हैं वो एब्जॉर्ब हो।
एब्जॉर्प्शन के लिए rumen की जो अंदर की वाल है, र्यूमिनल वाल, उसमें पेपिले की ग्रोथ होना बहुत जरूरी है। rumen में ये चेंजेस आने के लिए सबसे पहला पानी, पानी के बाद में आपको काफ स्टार्टर देना है, तीसरे दिन से शुरू करना है। आधी आधी मुट्ठी काफ स्टार्टर आप देंगे, rumen में बैक्टीरिया प्रोटोजोआ डेवलप होंगे और उससे वोलेटाइल फैटी एसिड मिलेंगे। वोलेटाइल फैटी एसिड rumen की ग्रोथ को प्रमोट करते हैं। ब्यूटेरेट rumen की वाल को एनर्जी देगा, प्रोपियोनेट पेपिले की ग्रोथ को स्टिमुलेट करेगा। अब अगर हम बात करें, अगर आप किसी भी छोटे काफ को पानी नहीं देते हैं, काफ स्टार्टर भी नहीं देते हैं, तो rumen में कोई काम नहीं हो रहा, rumen का डेवलपमेंट नहीं होगा, दूध आपको ज़्यादा देना पड़ेगा और ऐसे काफ की जो बॉडी वेट है वो भी प्रॉपर नहीं बढ़ेगा। अब rumen डेवलपमेंट के लिए जो डाइजेस्टिव सिस्टम है काफ के डेवलपमेंट के लिए, ये एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। ज़रूरी आपको क्या समझना है, rumen में पानी जाए, पानी के बाद में काफ स्टार्टर जाए, ताकि जो प्रोसेस rumen डेवलपमेंट की है वो स्टार्ट हो जाए। जीनोमिक लेवल पे एमआरएनए, ट्रांसक्रिप्टोम सारी चीजें जब काम करती है तब rumen का डेवलपमेंट शुरू होता है, क्योंकि सेलुलर सेलुलर ग्रोथ वहां पे होनी, कोशिकाओं की ग्रोथ को वहां पे होना है। अब साथियों अगर हम बात करें rumen डेवलपमेंट, जैसे आप ट्रैक करेंगे rumen जन्म के टाइम पे 25 परसेंट कैपेसिटी रहती है, डेवलपमेंट होने के बाद में 75 परसेंट कैपेसिटी rumen की हो जाती है। सही तरीके से rumen काम कर, करना कब शुरू करता है? 12 हफ्ते की उम्र में, 12 हफ्ते की उम्र में। अब rumen डेवलपमेंट करने के टाइम पे आपको ये समझना है कि rumen डेवलपमेंट से पहले आप काफ को ज्यादा फाइब्रस मटेरियल न दें। rumen डेवलपमेंट कब होता है? 12 हफ्ते की उम्र में। 12 हफ्ते की उम्र से पहले आप अगर फाइब्रस मटेरियल जैसे कि तूड़ी, तूड़ी में फाइबर है, ज्यादा ज्यादा फाइबर एनर्जी कम है, प्रोटीन ना के बराबर है, या फिर ज्यादा हरा चारा या ज्यादा साइलेज 12 हफ्ते की उम्र से आप देंगे पहले, तो क्या होगा, जो rumen है उसमें उसका डाइजेशन नहीं हो पाएगा, प्रोटीन उसको कम मिलेगा, तो पोट बेली कंडीशन आ जाएगी, पेट फूलने लगेगा। तो कभी भी आपको rumen डेवलपमेंट से पहले तूड़ी नहीं देनी है, ज्यादा मात्रा में आपको फाइब्रस जैसे कि हरा चारा या साइलेज नहीं देना है। तो कितना आपको फाइबर देना है? rumen डेवलपमेंट से पहले फाइबर छोटे बच्चिया को चाहिए बॉडी वेट का 10 प्रतिशत, बॉडी वेट का 10 प्रतिशत, काफ स्टार्टर में 8 से 10 परसेंट फाइबर रहता है। तो तीन महीने से पहले आप कोशिश करें दूध, पानी और काफ स्टार्टर आप दें। तीन महीने के बाद में दूध थोड़ा थोड़ा हरा चारा दे सकते हैं, साइलेज दे सकते हैं। तूड़ी आप जितना कम देंगे उतना ही अच्छा है, क्योंकि वीट स्ट्रॉ में प्रोटीन न के बराबर है और मस्कुलर डेवलपमेंट के लिए प्रोटीन चाहिए, ये हम अच्छे से जानते हैं।
अब साथियों, किसी भी काफ को आपने केवल दूध दिया तो rumen में कोई काम नहीं हुआ, rumen की जो पेपिले की ग्रोथ है वो नहीं हो पाई, rumen का डेवलपमेंट स्टार्ट नहीं हुआ। फिर छह हफ़्ते तक आपने एक काफ को दूध दिया, थोड़ा सा हे दिया, तो उसमें हल्का जो डेवलपमेंट है वो हुआ बहुत ही नए के बराबर। तीसरे काफ को छह हफ़्ते की उम्र तक आपने दूध दिया, काफ स्टार्टर दिया, तो ऐसे काफ में जो rumen का डेवलपमेंट है वो अच्छा हो गया, पहले हो गया, तेज़ी से हो गया। तो कंक्लूजन ये है, तीन महीने से पहले छोटे काफ को दूध देना है बॉडी वेट के हिसाब से, पानी पहले दिन से देना है और काफ स्टार्टर तीसरे दिन या तीसरे दिन से आपको शुरू कर देना है। धीरे धीरे आप डोज बढ़ाएँगे। मैं आपको ये कहूँगा भी काफ स्टार्टर छोटे बच्चियों को आप जितना खिला सकें उनके सामने खुला रखें, अपनी इच्छा से वो खाते रहें। अब हम बात कर लेते हैं साथियों न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट क्या है काफ्स की। काफ्स को बढ़न, वज़न बढ़ाने के लिए सबसे पहले न्यूट्रिएंट जो आता है, सबसे ज़रूरी न्यूट्रिएंट पानी, साफ़ पीने का पानी 24 घंटे। उसके बाद में प्रोटीन, प्रोटीन से जो बच्ची है उसका मस्कुलेचर, मसल्स डेवलप होंगी, उसका स्ट्रेचर बनेगा। मिनरल्स से बोन की ग्रोथ होगी, स्केल्टन उसका जो है डेवलप होगा। एनर्जी भी चाहिए काफ को, ज़्यादा एनर्जी नहीं देनी है, काफ है जो ओवर फैट हो जाएगा, उसमें भी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। ध्यान आपको ये रखना है, प्रोटीन टू एनर्जी रेशियो कितना होना चाहिए, forty six is to one. Protein ज़्यादा देना है, एनर्जी तेरह से चौदह मेगाजूल एमई पर केजी ड्राई मैटर के हिसाब से आप देंगे। प्रोटीन बाईस परसेंट तक क्रूड प्रोटीन है डाइट में, वो होना चाहिए। अब साथियों विनिंग आप कब कर सकते हैं? विनिंग का मतलब काफ को दूध बंद करना या उसकी मदर से अलग करना। जब rumen डेवलपमेंट प्रॉपर तरीके से हो जाए तब आप काफ की विनिंग कर सकते हैं। इस चार्ट में आप कुछ चीजें देखेंगे। शुरू का जो फ़ेज़ है वो क्या है, दूध का फ़ेज़ है। उसके बाद में आप देखेंगे जो पैसिव इम्यूनिटी है वो देखेंगे। पैसिव इम्यूनिटी कोलेस्ट्रम के बाद में एकदम से बढ़ गई, धीरे धीरे जो पैसिव इम्यूनिटी है वो कम हो जाती है। तो यहाँ पे इम्यूनिटी गैप रहता है। काफ का जो, काफ की जो उम्र है पहले हफ़्ते से लेके छह हफ़्ते तक, वहाँ पे उसका जो इम्यूनिटी गैप काफी रहता है, तो उसमें बीमारी आने के चांसेस रहते हैं। फिर विनिंग आप सात से आठ हफ़्ते के बाद में कर सकते हैं। आठ से नौ हफ़्ते जब एक किलो काफ स्टार्टर खाने लग जाए तब आप दूध बंद कर देंगे और दूध बंद बंद करने की प्रोसेस को हम विनिंग बोलते हैं। आपको ध्यान ये रखना है, काफ स्टार्टर जितना जल्दी काफ खाने लगेगा, जितना अच्छा खाने लगेगा, उसको आप उतना जल्दी दूध बंद करेंगे, उसको उतनी जल्दी ही आप विनिंग करेंगे। बाहर के देशों में काफ्स को बोतल फीडिंग कर करी जाती है। बोतल फीडिंग सबसे अच्छी है। आप ज़ीरो डे पे विनिंग कर सकते हैं बोतल फीडिंग करके, दूध की बोतल फीडिंग करके।
अब साथियों, काफ स्टार्टर आपको धीरे धीरे बढ़ाना है। अच्छी कंपनी का काफ स्टार्टर आप जरूर यूज करें। गोदरेज एग्रोवेट के प्रोडक्ट काफी अच्छे आते हैं, आप यूज कर सकते हैं। साथियों, अगर हम बात करें काफ का जो रियरिंग एनवायरनमेंट है, जैसा हमने देखा था यहाँ पे इम्यूनिटी का गैप है, इम्यूनिटी का गैप है तो बीमारी ज्यादा आएंगी और बीमारियां काफ को आमतौर पे जो एनवायरनमेंट है वहां से आती है। तो काफ को उसकी मदर के साथ में आप न रखें। काफ का एनवायरनमेंट जहाँ पे आपने काफ हचेज बनाई है एकदम साफ होनी चाहिए, आप उसको 24 घंटे ऑब्जर्व करें, ऐसी जगह पे होनी चाहिए, पानी भराव की स्थिति नहीं होनी चाहिए और अच्छे तरीके से शेल्टर्ड होना चाहिए। जो बेडिंग मटेरियल है वो काफ को आधा ढक पाए, उसके जो लेग्स हैं उनको ढक पाए, इतना बेडिंग मटेरियल आपको जरूर रखना चाहिए। कभी भी काफ के बेडिंग मटेरियल में आपको मिट्टी नहीं डालनी है, बेडिंग मटेरियल सूखा होना चाहिए और काफ को नेस्टिंग बिहेवियर उसके जो सेटिस्फाई होनी चाहिए ताकि हीट जो है काफ प्रिजर्व कर पाए। 15 सेंटीमीटर तक आप काफ को जो बेडिंग स्ट्रो है वो आप लगा सकते हैं। कभी भी काफ की बेडिंग तो मिट्टी नहीं होनी चाहिए और जो काफ का जो खाद्य पदार्थ है वो भी आपको कभी भी बेडिंग में नहीं लगाना है, नहीं तो कंटेमिनेटेड चीजें काफ खाएगा, बीमारियां उसमें ज्यादा आएंगी। अब काफ में जो दस्त के कारण, डायरिया के कारण सबसे ज्यादा मोर्टिलिटी रेट है। डायरिया के बहुत सारे कारण हैं जो उम्र के हिसाब से काफ में आते हैं। एकदम से आप दूध पिलाएंगे तो काफ में डायरिया आने के चांसेस हैं, काफ स्कोर्स के चांसेस हैं। अगर आप दूध धीरे धीरे बढ़ा बढ़ा रहे हैं तो काफ से, दूध से काफ में स्कोर्स आने के चांसेस बहुत कम हैं। 12 लीटर तक एक काफ पूरे दिन में 24 घंटे में दूध को डाइजेस्ट कर सकता है। अगर आपने काफ को भूखा रखा है एक दो दिन, फिर ज्यादा दूध पिला दिया तो उसमें दस्त लगने की संभावनाएं हैं। अगर आप धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं दूध को कंटिन्यूअसली तो दूध से काफ स्कोर आने के चांसेस बहुत कम है। काफ स्कोर में काफ की जो शरीर में पानी की कमी हो जाती है उसके कारण दूसरी जो बैक्टीरिया, सेप्टिसीमिया, एंडोटॉक्सीमिया के कारण काफ की जो मोटिलिटी है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलती है। काफ स्कोर के कारण ही काफ में मोटिलिटी रेट सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलती है। अगर हम बात करें ई कोलाई, जो साफ सफाई से जुड़ा हुआ बैक्टीरिया 8 दिन तक काफ स्कोर फैला सकता है। रोटा वायरस 4 दिन से लेके 16 दिन में, कोरोना वायरस 5 दिन से लेके 21 दिन में, साल्मोनेला भी साफ सफाई से जुड़ा हुआ है 6 दिन से लेके 23 दिन तक ये काफ स्कोर दे सकता है। और क्रिप्टोस्पोरिडियम जो एक पैरासाइट है वो भी 6 दिन के बाद में कभी भी काफ को है जो जो डायरिया या दस्त लगने के लिए एक रिस्पॉन्सिबल कारण हो सकता है। तो इसके हिसाब से ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल्स फॉलो करी जाती हैं। अब न्यूमोनिया की बात कर लेते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम से जो जुड़ी हुई बीमारी है उसको हम न्यूमोनिया बोलते हैं। साफ सुथरी जगह पे काफ को रखेंगे, वेल वेंटिलेटेड इलाके में रखेंगे तो काफ में न्यूमोनिया के चांसेस कम रहेंगे। इम्यूनिटी अगर अच्छी है तो भी काफ में न्यूमोनिया के चांसेस कम रहेंगे। इम्यूनिटी प्रॉपर हो इसके लिए अपन ने कोलेस्ट्रम की फीडिंग पे बात करी थी।
टैगिंग और डिसबडिंग जो सींग है गायों में, वो एक अच्छा मतलब गाय की हैंडलिंग के लिए हिसाब से अच्छा नहीं है, उनकी प्रोटेक्शन के लिए है। तो इंडोर या शेड में हमने गाय रखी है, उसको हमें सींग से कोई लेना देना नहीं है। सींग आपको ज़रूर ठपाने चाहिए, सींग की ग्रोथ नहीं होनी चाहिए। गाय एक दूसरे को बटिंग करती है, चोट लग सकती है। कब करनी है? दस दिन से बीस दिन के आसपास में आपको गाय के जो बच्चिया है उसके सींग ज़रूर आपको ठपा लेना चाहिए, उसको हम डिसबडिंग बोलते हैं। तो डिसबडिंग की सही उम्र क्या है? दस दिन से लेके बीस दिन के आसपास। प्रॉपर तरीके से आपको करना है। आप जो कॉस्टिक पोटास है उसका यूज़ कर सकते हैं या हॉट आयरन रोड है उसका यूज़ भी आप कर सकते हैं। उसके बाद में साथियों हम बात कर रहे हैं वज़न बढ़ाने के लिए। वज़न बढ़ाने के लिए आपको काफ की जो बॉडी वेट की ट्रैकिंग है वो ज़रूर करनी है। काफ का वज़न जन्म के टाइम पे कितना होना चाहिए? मदर का छह से सात परसेंट बॉडी वेट का। पैंतालीस परसेंट उसकी मदर का जब वज़न हो जाए काफ का तो उसको पहली बार हीट में आ जाना चाहिए, सात आठ आठ महीने की उम्र में। काफ का वज़न उसकी मदर के वज़न का पचपन परसेंट जब हो गया तो आप उसको प्रेग्नेंट करवा सकते हैं। पहली बार काविंग में जो भी काफ है उसकी मदर का उसका वज़न हो गया पचासी परसेंट तो उसकी काविंग हो जानी चाहिए। अब अगर छह क्विंटल की कोई गाय है, उसका काफ का वज़न छत्तीस किलो से बयालीस किलो होना चाहिए जन्म के टाइम पे। फिर आप पैंतालीस किलो अगर बात करें 270 किलो के आसपास में जब होगी पैंतालीस परसेंट छह सौ का, तब उसको पहली बार हीट में आ जाना चाहिए। फिर अगर हम पचपन परसेंट की बात करें तो करीब करीब तीन सौ पचपन, तीन सौ साठ के आसपास में जब उसका वज़न हो गया, तब उसको आपको बारह से चौदह महीने में प्रेग्नेंट करवा लेना चाहिए। फिर पचासी परसेंट छः क्विंटल का जब हो जाए, तब उसका काविंग है जो हो जानी चाहिए। वज़न आपको ज़रूर टेक करना है, ट्रैक करना है। हाइट अगर हम बात करें, तीन महीने में तिरानवे सेंटीमीटर, एक सौ दस सेंटीमीटर छः महीने में, एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर बारह महीने में, एक सौ इकतीस सेंटीमीटर पंद्रह महीने में और एक सौ बयालीस सेंटीमीटर चौबीस महीने में जो बच्चिया है उसकी हाइट बढ़ जानी चाहिए। एच एफ की ग्रोथ रेट अपने देश की गायों से और भैंसों से बहुत ज़्यादा है। ये एनिमल तेज गति से इसका वजन बढ़ता है, हाइट भी बढ़ती है। तो आपको बारह पन, या बारह या पंद्रह महीने से पहले जितना अच्छा राशन देंगे उतना ही आपको रिटर्न मिलेगा, उतना ही आपको बच्चा की ग्रोथ मिलेगी। अब साथियों आपको क्या करना है, एक चीज़ हमेशा याद रखनी है, जो बच्चिया आपके डेयरी फार्म पे है उसको सही वजन से पहले कभी भी ब्रीड नहीं करवाना है। साढ़े तीन क्विंटल से लेके तीन सौ साठ सत्तर किलो की बच्चिया का वजन जब हो जाए, हीफर का वजन जब हो जाए, तभी आपको उसको ब्रीड करवाना है, प्रेग्नेंट करवाना है। तीन क्विंटल से अच्छा साढ़े तीन क्विंटल है, साढ़े तीन क्विंटल से अच्छा तीन सौ सत्तर किलो है। अंडरवेट काफ को, अंडरवेट हीफर को आप प्रेग्नेंट करवाएँगे तो डिस्टोकिया के चांसेस बढ़ेंगे। अंडरवेट हीफर काविंग के बाद में दूध का उत्पादन आपको कम करेगा। तो कोशिश ये आपको करनी है कि बॉडी वेट अच्छा बढ़े, इसके लिए आपको राशन का प्रबंध अच्छा करना है। राशन के प्रबंध में अपन ने बात करी थी, काफ स्टार्टर, दूध, कोलेस्ट्रम और तूड़ी कब नहीं देनी है ये। फिर छोटी बच्चिया को कभी भी बड़े जो बच्चे हैं उनके साथ में नहीं रखना है। छोटे हीफर को बड़े हीफर के साथ में कभी भी आप ग्रुपिंग करेंगे, बड़े हीफर छोटे हीफर को खाना खाने नहीं देंगे, उसका वजन नहीं बढ़ेगा, उसकी जो ग्रोथ रेट है वो आपको कम कम मिलेगी, उसका वजन प्रॉपर नहीं बढ़ेगा। फिर कभी भी आपको पहले और दूसरे ब्यांत के हीफर को बड़ी गायों के साथ में हाउस नहीं करना चाहिए, बड़ी गायों के पेन में उसको कभी भी नहीं रखना चाहिए। अब साथियों वजन बहुत जरूरी है, अगर जैसे हमने बात करी थी तो वजन जितना अच्छा है हीफर का पहले ब्यांत में उसका दूध का उत्पादन भी आपको अच्छा मिलेगा। कम या लो वेट हीफर का ड्राई मैटर इंटेक कम होगा, दूध का उत्पादन भी कम करेगा। अब साथियों वजन से दूध का उत्पादन कैसे प्रभावित होता है? जिन गायों का पहले ब्यांत में वजन ज़्यादा है उनका ड्राई मैटर इंटेक ज़्यादा रहेगा, न्यूट्रिएंट्स उनकी बॉडी में ज़्यादा अवेलेबल रहेंगे दूध के उत्पादन के लिए, उनका दूध का उत्पादन ज़्यादा रहेगा। अगर कोई बच्चिया जिसका पहले ब्यांत में वजन दूसरे हीफर से 50 किलोग्राम ज़्यादा है, एक हीफर का वजन दूसरे हीफर से 50 किलोग्राम ज़्यादा है, तो ज़्यादा वजन वाला हीफर पहले ब्यांत में 203 लीटर, दूसरे ब्यांत में 415 लीटर और तीसरे ब्यांत में 422 लीटर दूध का उत्पादन आपको ज़्यादा देगा। कुल मिला के एक हीफर जिसका पहली काविंग में 50 किलोग्राम वजन ज़्यादा था, वो पहले दूसरे तीसरे ब्यांत में 1041 लीटर दूध का ज़्यादा उत्पादन आपको करके देगा। फैट करीब करीब 38.5 किलोग्राम फैट आपको ज़्यादा मिलेगी और प्रोटीन 42.5 किलोग्राम आपको ज़्यादा मिलेगी। और दूध, फैट, प्रोटीन अगर कोई एक हीफर आपको ज़्यादा दे रहा है तो आपको उससे मुनाफा भी ज़्यादा मिलेगा। तो साथियों प्रति पशु दूध का उत्पादन बढ़ाने के लिए जरूरी ये है कि हम प्रति गाय दूध का उत्पादन बढ़ाने के लिए जरूरी है कि हम अच्छी बछिया को सही तरीके से अपने डेयरी फार्म पे तैयार करें। वजन अच्छा है तो दूध का उत्पादन आपको अच्छा मिलेगा। आप अच्छी गायें हर रोज बाहर से खरीद के लेके नहीं आ सकते, तो अच्छी गाय आप तैयार करें, dairyfarming से आपको 100% अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। फिर आपका है हिफर REARING कितनी किफ़ायती है, इसके लिए आपको कुछ जो परफॉर्मेंस है वो हिफर्स की ट्रैक करनी है। जो हिफर हैं आपके, उनकी पहली बार की प्रेगनेंसी रेट 70% होनी चाहिए 24 महीने के आसपास में।
अगर 60 परसेंट से नीचे की है फर्टिलिटी रेट, इसका मतलब कहीं ना कहीं पे गड़बड़ है, आपका calfrearing प्रॉपर नहीं है। फिर काविंग के बाद में 60 परसेंट, छह हफ़्ते में अगर 60 परसेंट हीफर आ जाते हैं, प्रेग्नेंट हो जाते हैं अगेन दोबारा से, तो इसका मतलब आपकी calfrearing और हीफर की फीडिंग है वो प्रॉपर है। अगर 6 परसेंट इक्कीस हफ़्ते के बाद में भी प्रेग्नेंट छः परसेंट तक नहीं होते हैं तो ठीक है, अगर दस परसेंट से ज़्यादा प्रेग्नेंट नहीं हो रहे तो इसका मतलब आपकी calfrearing ठीक नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट है Milkproduction. किसी भी हीफर को उसके मदर के दूध के उत्पादन के साथ में आपको कंपेयर ज़रूर करना चाहिए। अगर कोई हीफर है जिसकी माँ ने 40 लीटर दूध दिया है तो उस हीफर को पहले ब्यांत में 34 लीटर दूध का उत्पादन करना चाहिए या इससे ज़्यादा करना चाहिए। अगर वो हीफर 32 लीटर या इससे कम का दूध उत्पादन कर रहा है तो इसका मतलब आपके डेयरी फार्म पे प्रति एनिमल दूध उत्पादन बढ़ने की बजाय घट रहा है, आपका डेयरी फार्म प्रोग्रेस होने की बजाय पीछे की तरफ़ जा रहा है। तो आपको हीफर की जो दूध का उत्पादन है उसकी मदर के दूध के उत्पादन के साथ में जरूर कंपेयर करना चाहिए। किसी हीफर को उसके मदर के दूध के उत्पादन का पचासी परसेंट दूध पहले ब्यांत में जरूर निकालना चाहिए। तो साथियों ये इंपॉर्टेंट क्रिटिकल एस्पेक्ट हैं, अगर आप इनको अपने डेयरी फार्म पे ट्रैक करेंगे तो आपका डेयरी फार्म प्रोग्रेस करेगा, प्रति पशु दूध का उत्पादन बढ़ेगा, फीड का खर्चा कम होगा, आपका प्रॉफिट ज्यादा आपको मिलेगा। तो साथियों इसके लिए कुछ जो अच्छी कंपनियों के calf starter, calf grower, heifer feed हैं वह आप जरूर इस्तेमाल करें ताकि आप काफ का वजन अच्छा बढ़ा सकें। मैं ये कामना करता हूं कि आपने जो चीज़ें आज इस वीडियो में देखी हैं उनको आप प्रैक्टिस करें, फॉलो करें और आपके डेयरी फार्म पे जो बच्चियां हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा दूध का उत्पादन करें, आपका dairyfarming का जो भविष्य है वो उज्जवल रहे, अच्छा रहे। आप अगर ये प्रैक्टिसेस फॉलो करते हैं तो मुझे कमेंट्स के माध्यम से आप ज़रूर मेरे साथ में शेयर करें। आपको अगर ये जानकारी अच्छी लग रही है तो आप चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें। आपके डेयरी फार्म से संबंधित कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालिए, उन पे हम अगले वीडियो बनाएंगे।